Welcome students, जैसा कि हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था mass defect and binding energy का, तो उसी से रिलेटेड एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास प्रॉब्लम ये है कि find the mass defect and binding energy of the deuteron nucleus. तो स्टूडेंट्स, हमें एक न्यूक्लियस गिवन है जो कि ड्यूटेरॉन का है। तो ड्यूटेरॉन हाइड्रोजन का आइसोटोप होता है और इसके अंदर एक प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है। और इसे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? इसे हाइड्रोजन के एच सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं और नीचे साथ ही इसके लिखा जाता है एटॉमिक नंबर जो कि होता है वन, क्योंकि हमने अभी देखा कि इसके अंदर प्रोटॉन नंबर कितना होता है, वन होता है, ठीक है। और साथ ही इसके ऊपर लिखा जाता है मैस नंबर जो कि बनेगा टू, क्योंकि इसके अंदर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स वन है, तो number of neutrons plus number of neutron number of protons बन जाएगा हमारे पास टू। तो स्टूडेंट्स, हमें कहा गया है कि find the mass defect and binding energy, ठीक है। तो हमने इस ड्यूटेरॉन न्यूक्लियस का Mass Defect और Binding Energy find out करना है और साथ ही हमें गिवन है कि the experimental mass of deuteron is 3.3435 into ten raised to the power minus twenty seven kilogram, ठीक है। इसका जो एक्सपेरिमेंटल मास है वो भी हमें गिवन है। तो स्टूडेंट्स, इस तरह करते हैं कि अब सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे अपने प्रॉब्लम का। तो ये जो Mass Defect है इसे किस फॉर्मूले से फाइंड आउट किया जा सकता है? इसके लिए जो फार्मूला गिवन होता है वो होता है delta M equals to Z M P, ठीक है, Z M P plus A minus Z, A minus Z into M N minus M N, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो स्मॉल एन है ये न्यूट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो कैपिटल एन है ये न्यूक्लियस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे जो जी है ये यहाँ पे एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है। और जो एम पी है ये प्रोटॉन्स का, प्रोटॉन का मैस है। और यहाँ पे जो ए माइनस जी है ये ए जो है रिप्रेजेंट कर रहा है मैस नंबर को और जी जो है ये एटॉमिक नंबर है। और ए माइनस जी से हमारे पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो एम एन है, जहाँ पे एन स्मॉल है ये मैस है न्यूट्रॉन्स का, और जो एम एन है कैपिटल एन के साथ ये रिप्रेजेंट कर रहा है न्यूक्लियस के मैस को। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अब वैल्यूज पुट करते हैं तो हमारे पास देखें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितना था, वन, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैस ऑफ प्रोटॉन्स है वो होता है one point six seven two six into ten raised to the power minus twenty seven kilogram, ठीक है, प्लस ए माइनस सी क्या है, ए माइनस सी हमारे पास बन जाएगा, देखें टू माइनस वन, ठीक है, टू माइनस वन हमारे पास आ जाएगा वन, ये मल्टीप्लाई हो रहा है one point six seven four nine into ten raised to the power minus twenty seven kilogram. बाकी की वैल्यू स्टूडेंट्स मैं नीचे लिख रही हूँ क्योंकि यहाँ पे इतनी जगह नहीं है हमारे पास। तो आगे आ जाएगा हमारे पास माइनस जो हमारे पास न्यूक्लियस का गिवन है वो कितना गिवन है हमारे पास, वो गिवन है mass three point three four three five into ten raise to the power minus twenty seven kilogram, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जब मैंने कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया तो मेरे पास Mass Defect की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है three point nine seven, three point nine seven five four into ten raise to the power minus thirty kilogram, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसके बाद हमने Binding Energy कैलकुलेट करनी थी और Binding Energy का हमारे पास फॉर्मूला होता है binding energy equals to delta M into C square, ठीक है। जहाँ पे ये जो डेल्टा एम है ये हमारे पास Mass Defect है और जो सी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है वेलोसिटी ऑफ लाइट को। तो यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं तो हमारे पास डेल्टा एम क्या आया है, वो आया है three point nine seven, three point nine seven five four into ten raise to the power minus thirty kilogram, ठीक है, multiplied by three into ten raise to the power eight metre per second, ठीक है, और इसका स्क्वायर है हमारे पास। तो स्टूडेंट्स इसको मैंने कैलकुलेट किया तो मेरे पास जो Binding Energy है वो आ रही है three point three point five seven two nine into ten raise to the power minus thirteen joule, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे पास जाउल के यूनिट्स आएंगे क्योंकि हमारे पास वन जाउल इक्वल होता है, वन जाउल इक्वल होता है kilogram metre square per second square, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास ऊपर मौजूद थे यूनिट्स किलोग्राम और metre square per second square के। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे पास जाउल के यूनिट्स आए हैं, तो अगर इनको हमने इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में कन्वर्ट करना हो तो जाउल कितने इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स के इक्वल होता है, one point six into ten raise to the power minus nineteen joule equal होते हैं वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स के, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कितने जाउल्स को कन्वर्ट करना है, हमने कन्वर्ट करना है three point five seven two nine into ten raise to the power minus thirteen joule, वो इक्वल हमारे पास बन जाएंगे one electron volt divided by one point six into ten raise to the power minus nineteen joule multiplied by three point five seven two nine into ten raise to the power minus thirteen joule. तो स्टूडेंट्स कैलकुलेट करने के बाद मेरे पास जो वैल्यू आ रही है Binding Energy की, Binding Energy की वैल्यू बन रही है two point three three into ten raise to the power six, ठीक है। अब यहाँ पे यूनिट्स देखते हैं, देखें जाउल जाउल से कट गया, मेरे पास सिर्फ इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स रह गया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो ten raise to power six है ये हमारे पास मेगा बन जाएगा, तो हमारे पास Binding Energy आ रही है two point three three mega electron volts. तो स्टूडेंट्स ये हमने Binding Energy की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट कर ली है एक ड्यूटेरॉन के न्यूक्लियस के लिए। तो आई होप स्टूडेंट्स के आपको ये प्रॉब्लम अच्छे से समझ आया होगा।